अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, ये देखिए आज आप लोग को हम बेडशीट डिज़ाइन बनाकर दिखाने जा रहे हैं। आप इससे baby bedsheet, pillow cover, cushion cover, single double कुछ भी बना सकते हैं। देखिए मैंने दो कलर का कपड़ा लिया है, आप अपने हिसाब से कोई भी कलर ले सकते हैं। हमने लिया है रेड और क्रीम कलर में। ये देखिए हम इसका मेजरमेंट आपको दिखा दे रहे हैं। तीन इंच का हमने चौड़ाई में पट्टी लिया है और ये जो हमने रेड वाला पीस लिया है इस तरीके से ये ये देखिए साढ़े चार इंच लंबाई है, साढ़े चार इंच चौड़ाई एक पीस हमने रेड में लिया है। और ये देखिए साढ़े चार इंच लंबाई, साढ़े चार इंच चौड़ाई ये भी हमने लिया है आठ पीस क्रीम कलर वाला। और ये पट्टी हमने लिया है इस तरीके से। और ये देखिए हमारा जो ये पीसेस है हम चार पीस अलग कर देंगे। देखिए इस तरीके से हमने चार पीस को अलग कर दिया है और रेड वाला जो हमने लिया था उसको भी हमने अलग कर दिया है और हमने चार पीस को लिया है इस तरीके से। और इसको हम अच्छे तरीके से बराबर कर कर बीच में कट कर देंगे, थोड़ा निशान लगा लेंगे कि हमको अंदाज़ा रहे किस तरीके से सिलाई करना। आप लोग ढाई इंच का चौड़ाई में ले सकते हैं पट्टी। ये हमने लिया है तीन इंच में, इसलिए कि हमारे पास ये पट्टी था, हमने इसी तरीके से हमने तीन इंच का ले लिया। आप लोग अगर इस तरीके से लंबाई चौड़ाई रखना चाहते हैं तो आप ढाई इंच का ले सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से हमें रखना है, एक यहाँ से हमने इस कोने से इस तरीके से रखना है यहाँ से, और बीच में जहाँ हमने निशान लगाया था, कट कर लिया था, वहाँ से हमें सिलाई कर लेना है। देखिए इस तरीके से देखिए हमने सिलाई कर लिया है। अब इसको उल्टा कर देंगे और जो हमारा क्रीम कलर वाला पीस है उसके बराबर से हम कटिंग कर देंगे। देखिए इस तरीके से ये देखिए ये डिज़ाइन हमने आपने वीडियो में बनाकर दिखाया था, लेकिन वो हमने तीन कलर में बनाकर बताया था और हमारे पास मतलब उस पर व्हाट्सएप पर मैसेज आ रहा था कि ये बताइए ये वाला दो कलर में आप बनाकर दिखाइए, तीन कलर में नहीं चाहिए। तो हम कहे ठीक है बनाकर दिखा देंगे, तो इसलिए हमने ये वाला डिज़ाइन बनाकर दिखा रही हूँ। ये दो कलर में है, आप अपने हिसाब से कोई भी कलर ले सकते हैं। हमने इस तरीके से हमें एक पीस ही बनाना है आप लोग को दिखाने के लिए। ये देखिए हमने इस तरीके से इस साइड का कट कर दिया है और इस साइड का भी हमें सेम इसी तरीके से कट करना है। और जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको भी हम कटिंग कर देंगे। ये देखिए इस तरीके से। ये देखिए हमने एक पीस को इस तरीके से सिलाई कर लिया है। ये देखिए इसे अच्छे तरीके से हम बराबर कर देंगे कटिंग कर कर। और ये हमने दूसरा पीस लिया है, उसको भी हम सेम इसी तरीके से सिलाई करेंगे। देखिए यहाँ से हमने ले लिया है और फिर हमने यहाँ पर ख़त्म कर दिया है सिलाई कर कर। ये देखिए इसको भी हम उल्टा करेंगे और चारों तरफ से मतलब इसको भी अच्छे तरीके से हम जो हमारा क्रीम कलर का पीसेस है उसको हम इस तरीके से कर कर कटिंग कर देंगे। देखिए बराबर से ये देखिए हमने कट कर दिया है और ये देखिए हमारा इस तरीके से आया। और इस साइड भी हम इसी तरीके से सेम रखेंगे। देखिए यहाँ से हमें रखना है और फिर हम इसी तरीके से सेम रख कर सिलाई कर देंगे।
देखिए हमने सिलाई कर दिया है, ये हमारा बराबर से आया है और इसको भी हम अच्छे तरीके से बराबर कर कर कटिंग कर देंगे। देखिए हमने कटिंग कर दिया है, इस तरीके से हमें चार पीस में इस तरीके से सिलाई कर लेना है। ये देखिए हमने चारों पीस को सिलाई कर लिया। ये देखिए हमने चारों पीस को इस तरीके से सिलाई कर लिया है और ये जो हमारा रेड वाला पीस है इसके ऊपर हम ये वाला रखेंगे और अच्छे तरीके से बराबर कर कर सिलाई कर देंगे। देखिए जो हमारा रेड वाला पीस था, हमने एक पीस लिया था, इसको बीच में रखना है। ये देखिए हमने सिलाई इस साइड कर दिया और इस साइड भी हम इसी तरीके से सिलाई करेंगे रखकर। देखिए इस तरीके से। ये देखिए हमने इस साइड भी सिलाई कर कर रख लिया है। इस तरीके से एक पट्टी हमने तैयार कर लिया है, अब दूसरा भी हम तैयार करेंगे। देखिए इस तरीके से ये हमने जो इधर हमने ये वाला पीस रखा है और देखिए हमने ये यहाँ पर जो हमारा क्रीम कलर का था उसके ऊपर हमने ये रेड वाला पीस रखकर सिलाई कर लिया है। देखिए इस साइड भी हम ये दूसरा पट्टी, तीसरे पट्टी का भी हम इसी तरीके से सेम सिलाई कर कर बता दे रहे हैं आप लोग को। ये देखिए इस तरीके से हमने रखना है और ये जो हमारा रेड और इस तरीके से हमारा जो डिजाइन वाला पीस है उसको हम अच्छे तरीके से बीच में कर कर सिलाई कर कर रखेंगे। बीच में ये हमारा रहेगा और दोनों साइड हमारा जो क्रीम कलर का पीसेस है उस वो रहेगा। और ये देखिए हमने इस साइड भी हमने दोनों पीसेस को तैयार कर दिया है सिलाई कर कर और ये हमारा तीसरा पट्टी भी तैयार हो गया। देखिए इस तरीके से हमने सिलाई कर लिया है। ये बनाना बहुत ही इजी है, कोई इतना दिक्कत का नहीं है, लेकिन बन जाता है तो पूरा बेडशीट प्यारा भी लगता है। आप चाहे बॉक्स वाला में डालिए डिजाइन, आप चाहे इसी तरीके से प्लेन में बना सकते हैं। दो कलर का है ये भी अच्छा लगता है, आप तीन कलर का बनाएंगे वो भी अच्छा लगेगा। और देखिए इस तरीके से हमने रिक्वेस्ट पर ये डिज़ाइन बनाकर दिखाया है और अच्छे तरीके से हम बराबर कर कर और यहाँ से देखिए जो हमारा सिलाई है सिलाई पर ही मिलाते हुए हम इसको सिलाई करेंगे, तभी हमारा जो अच्छे तरीके से फिनिशिंग के साथ आएगा। देखिए हमने इस साइड सिलाई कर दिया है और इस साइड भी हम सिलाई करेंगे। देखिए इस तरीके से अच्छे तरीके से हम कर कर इसके ऊपर रखेंगे पट्टी और सिलाई कर देंगे। देखिए हम अच्छे तरीके से पहले बराबर कर लेंगे और बराबर करने के बाद अच्छे तरीके से हम सिलाई सिलाई पर ही मिलाते हुए हम इसको इस तरीके से रख कर सिलाई कर लेंगे कि जो हमारा है सिलाई वो अच्छे तरीके से बैठ जाए, फिनिशिंग के साथ आए हमारा बेडशीट। आप देखिए इस तरीके से बना सकते हैं। हमने आपको बता दिया कि दो कलर में भी आप बना सकते हैं। आप थोड़ा दिमाग अपने हिसाब से भी लगाकर बनाएंगे तो कोई भी नहीं, एक ही डिज़ाइन में आप दो तीन डिज़ाइन की तरह यूज़ कर सकते हैं। आप जैसे तीन कलर का डिज़ाइन है तो आप तो आप अपने हिसाब से दो कलर में कर सकते हैं, तीन कलर में कर सकते हैं, चार में कर सकते हैं, आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। देखिए हमारा डिज़ाइन इस तरीके से बनकर कंप्लीट हुआ है। आप अगर पूरा बेडशीट बनाना चाहते हैं तो रेड का पट्टी लगा सकते हैं, या आप बॉक्स में, या आप जो पट्टी लगता है उसमें बीच में आप क्रीम कलर का रेड में बीच में क्रीम कलर का लगाकर आप कर सकते हैं। और हमें एक ही बना, हमको बनाकर दिखाना था तो हमने बना दिया है। देखिए आप लोग अपने हिसाब से कर सकते हैं। I hope आप लोग को डिज़ाइन पसंद आया होगा। आ, आप लोग बनाएं, बनाना बहुत ही आसान है, बनाना बहुत ही आसान है। अगर आप हमसे बनवाना चाहते हैं तो दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे कॉल या मैसेज कर सकते हैं। I hope आप लोग को डिज़ाइन पसंद आया होगा। अगर आप लोग को डिज़ाइन पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक शेयर करें और जो मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में।